नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shravan Patwa और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको उत्तर मध्य Railway Jhansi मंडल के अंतर्गत Railway Apprentice भर्ती रिक्रूटमेंट 2021 जो आउट की गई है उसका ऑनलाइन फॉर्म आप सभी घर बैठे अपने मोबाइल के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप Registration से प्रिंट तक कैसे भर पाएंगे इसकी जानकारी मैं देने वाला हूं। आप सभी को मैं बताना चाहूँगा, यहाँ टोटल पोस्ट 480 है जिसमें ऑल इंडिया के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं।
अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले M P online dot government dot in पर Registration करना होगा। Registration कैसे करना है यह मैं आपको आगे बताने वाला हूं। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि लॉगिन के अंतर्गत नीचे not registered create account option दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने पर्सनल डिटेल्स का इंटरफेस यहाँ पे दिखाई देगा, जिसमें आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद father's first name and last name इसी में फिल करना है। इसी बॉक्स के अंतर्गत मदर्स नेम भी एक ही बॉक्स में फर्स्ट नेम और लास्ट नेम आपका जो भी है फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ में सबसे पहले आपको ईयर सेलेक्ट करना है, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको डेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है। जो भी डिटेल्स आप यहाँ पे फिल करेंगे आपको कैपिटल लेटर में फिल करना है और दसवीं के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करना है, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद आपको एक्टिव वैलिड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल करना है। उसके बाद आइडेंटिटी कार्ड में यहाँ कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करके उसका यहाँ पे identity card number, confirm identity card number fill करना है। आप यहाँ पे आधार कार्ड भी photo identity card government issue, इस पर आप क्लिक करके आधार कार्ड भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे यूजर नेम बनाना होता है और यहाँ पे पासवर्ड 8 कैरेक्टर का पासवर्ड बनाने में आपको lower case, upper case, one number, one special character का इस्तेमाल करके आपको बनाना है। पासवर्ड के लिए आप इस प्रकार का इस्तेमाल कर सकते हैं और जो यूजर नेम बनाना है आप अपने नाम और उसके लास्ट में जो है डिजिट का इस्तेमाल करके यूजर नेम बना सकते हैं। सारी डिटेल्स को एक बार अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चर कोड को फिल करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक मैसेज डिस्प्ले होगा, जिसमें आपको यहाँ पे congratulation your account has been created successful दिखाई देगा और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी एक मैसेज जाएगा। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस फिर से दिखाई देगा, जिसमें आपका जो यूजर नेम आपने बनाया है और जो पासवर्ड बनाया है उसे आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद जो कैप्चर कोड यहाँ पे दिखाई दे रहा है उसे आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा प्रोफाइल डैशबोर्ड का, जिसमें आपको प्रोफाइल सेक्शन ऊपर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने पर्सनल डिटेल्स का यहाँ पे फॉर्म दिखाई देगा, जिसमें आपका कोई यहाँ पे मिडिल नेम है तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अन्यथा छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे are you M P domicile, क्या आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं? यदि हैं तो यस पे क्लिक करें, अन्यथा आप नो पे क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ पे रिलीजन सिलेक्ट करना है, किसके अंतर्गत आप आते हैं वह आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद कैटेगरी आपको बाय डिफॉल्ट आपने पहले जो सिलेक्ट किया था वही आपको दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पे बैगा, सहरिया, भारिया, अन्य, यहाँ पे किसके अंतर्गत आप यहाँ पे आते हैं वह आपको सिलेक्ट करना है। यदि नहीं आते हैं तो अन्य पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे मैरिड डिटेल्स फिल करना है, क्या आप मैरिड हैं तो यस करें और यदि नहीं है तो नो पे क्लिक करें। यदि आप यस पे करते हैं तो आपको कुछ डिटेल्स फिल करने हैं, नहीं है तो नो पे क्लिक करें, आपको किसी प्रकार का डिटेल्स यहाँ पे फिल करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद यदि आप पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पे यस क्लिक करेंगे। यस क्लिक करने के बाद आपको जो है डिसेबिलिटी यहाँ पे दिखाई देगा ऑप्शन, इसकी किसके अंतर्गत आप आते हैं वह आपको यहाँ पे चेक बॉक्स को जो है यहाँ पे एक्टिव करना है। और यदि आप पीएच कैंडिडेट नहीं है तो आपको नो पे क्लिक करना है, जिसमें आपका जो ऑप्शन है वह डिसेबल हो जाएगा।
उसके बाद आपको जो है यहाँ पे सी पी सी टी यदि आप पास आउट हैं तो आपको जो है यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको फिलअप करना है और यदि आप C P C T pass out नहीं है तो आप यहाँ पे नो बटन पे क्लिक करेंगे। सारी डिटेल्स को एक बार चेक करेंगे, उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स वाला टैब ओपन हो जाएगा, जिसमें आप अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे एड्रेस फिल करेंगे। एड्रेस फिल करने के बाद आपको यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सिटी तहसील फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पिन कोड फिल करना है और यदि आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे चेक बॉक्स को एक्टिव करना है। उसके बाद आपका जो है यहाँ पे डिटेल्स फिल नहीं करना है। उसके बाद नीचे जब आएंगे तो आपको सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने रिलैक्सेशन डिटेल्स वाला टैब ओपन हो जाएगा। इसके अंतर्गत आपको जो है यहाँ पे are you ex serviceman है तो हाँ करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। एमपी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो हाँ करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। होम गार्ड है तो हाँ करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। इसी प्रकार आपको जो है यहाँ पे ऑप्शन को हाँ नहीं सेलेक्ट करना है। यदि यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे एक्सपीरियंस इन मंथ फिल करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो क्या आप विक्रम अवार्ड होल्डर हैं, यदि हैं तो हाँ करें, अन्यथा नहीं पे क्लिक करेंगे। उसके बाद Madhya Pradesh government rewarded for promoting inter caste marriage, यदि आप किए हैं तो हाँ करेंगे, अन्यथा नहीं पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप जो है सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। क्वालिफिकेशन डिटेल्स के अंतर्गत आपको जो क्वालिफिकेशन ऐड करना है वह आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको जो है यहाँ पे सिलेक्ट एग्जामिनेशन नेम सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा सिलेक्ट सब्जेक्ट, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट दसवीं का जनरल होता है, पार्ट टाइम था या फुल टाइम उसको आपको सिलेक्ट करना है। पासिंग ईयर यहाँ पे फिल करना है, यूनिवर्सिटी बाय बोर्ड का नेम। उसके बाद सिलेक्ट सिस्टम, मार्क्स सिस्टम था या सीजीपीए था वह आपको सिलेक्ट करना है, रोल नंबर फिल करना है। उसके बाद ऑब्टेंड मार्क्स, उसके बाद टोटल मार्क्स, उसके बाद आपको परसेंटेज काउंट करके यहाँ पे परसेंट फिल करना है। उसके बाद एड बटन पे क्लिक करके आप इस तरह अपने क्वालिफिकेशन को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आईटीआई का स्पेशल ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो आप जब डिप्लोमा सेलेक्ट करेंगे तो उसके अंतर्गत आपको यहाँ पे आईटीआई देखने को मिलेगा। उसके बाद आपका कौन सा ट्रेड से आपने आईटीआई किया है वह आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका पार्ट टाइम था या full time, passing year, university by board का नाम, जो एनसीवीटी से पास आउट होंगे वे यहाँ पे एनसीवीटी फिल करेंगे और जो एससीवीटी से पास आउट होंगे वे यहाँ पे एससीवीटी टाइप करेंगे। उसका मार्क्स सिस्टम था या सीजीपीए था आपको सेलेक्ट करना है, roll number, obtained marks, total marks, उसका परसेंटेज काउंट करके फिल करना है। उसके बाद एड बटन पे क्लिक करके आपको अपने क्वालिफिकेशन को ऐड करना है। इस तरह आप बारी बारी से अपने सारे क्वालिफिकेशन को ऐड कर लेंगे तो आपको जो है यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो, जो आपने ऐड किया है वो आपको दिखाई देगा। यदि किसी कारणवश कोई क्वालिफिकेशन ऐड करने में आपसे गलती हो गई है तो आप यहाँ पे रिमूव बटन पर क्लिक करके रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। सारी डिटेल्स को चेक करने के बाद ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद एक्सपीरियंस डिटेल्स आपको फिलअप करना है, जिसमें आपके पास है तो आप यहाँ पे फिल करें, अन्यथा आप यहाँ पे नहीं भी फिल कर सकते हैं। आप यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने enclose document, upload photo and signature का भाग दिखाई देगा, जिसमें आपको फोटोग्राफ अस्सी के बी जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, आपको यहाँ पे अपलोड करना है और सिग्नेचर का साइज भी अस्सी के बी और जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक बॉक्स जो यहाँ पे दो दिखाई दे रहा है, correct and clear, correct and clear photo और सिग्नेचर के लिए है तो उसे आपको इनेबल करना है। उसके बाद अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट, आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वह दो सौ के बी का होना चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, उसे आपको अपलोड करना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने के समय आपको इस प्रकार का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसे आप अच्छी तरह से सेट कर सकते हैं ड्रैग करके। उसके बाद आपको यहाँ पे राइट बटन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फोटोग्राफ और सिग्नेचर इसी तरह अपलोड हो जाएगा।
डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद आपका जो है प्रिंट रिसिप्ट का यहाँ पे फॉर्म दिखाई देने लगेगा जो आपने Registration किए हैं। इसमें आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद प्रिंट बटन पे क्लिक करके आप अपने Registration वाले एप्लीकेशन को प्रिंट करके अपने पास सुरक्षित सेव रख सकते हैं। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देंगे, आपको यहाँ पे एक प्रोफाइल आईडी प्रोवाइड किया जाता है जिसे आप लोग अपने पास सुरक्षित कहीं पे लिख कर या आप इसका जो प्रिंट आउट है उसे ज़रूर अपने पास सुरक्षित रखें। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे होम बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा प्रोफाइल डैशबोर्ड का, जिसमें आपको रनिंग एप्लीकेशन फॉर्म्स दूसरे नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि एग्जामिनेशन नेम, साथ यहाँ पे रेलवे रिक्वायरमेंट जो भी नोटिफिकेशन यहाँ पे अभी करंट में चली है वह आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी जो है ये जो पश्चिम मध्य रेलवे कोटा मंडल का है वह आपको यहाँ पे नहीं शो कर रहा है। यहाँ पे झांसी का जो रिक्वायरमेंट निकला था जिसका डेट सोलह चार दो हज़ार इक्कीस तक था वह आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार आपको कोटा मंडल का भी दिखाई देगा। तो आपको मैं झांसी वाले में अप्लाई करके बता रहा हूँ कि किस तरह आपको कोटा मंडल के लिए अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे जो एक्शन के अंतर्गत अप्लाई बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म झांसी 2020 अप्रेंटिस रिक्रूटमेंट ऐसा एक दिखाई देगा। इसमें आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने post code, post name and eligibility option दिखाई दे रहा है। आपको जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है उस पोस्ट के यहाँ पे रेडियो बटन पे आपको क्लिक करना है। रेडियो बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है अदर इन्फॉर्मेशन के अंतर्गत नेशनलिटी, उसके बाद आपका फादर, आपके पिता का व्यवसाय क्या है वह आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, उसके बाद फिजिकल आइडेंटिफिकेशन मार्क 1 आपको यहाँ पे फिल करना है। फिजिकल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स 2 यदि है तो आप यहाँ पे फिल करें, अन्यथा आप नील टाइप कर सकते हैं। उसके बाद registration number on website apprenticeship India dot O R G पे जब आप Registration करते हैं तो आपको ए से शुरू होता है आपका Registration नंबर, वह आपको यहाँ पे फिल करना है। जो लोग Registration नहीं किए हैं उनको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, आप सभी लोग स्वयं के माध्यम से मोबाइल द्वारा भी Registration कर पाएंगे। तो उस Registration नंबर को आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद टाइप ऑफ आईटीआई, आपने आईटीआई एनसीवीटी से किया है वह आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद रोजगार पंजीयन Registration नंबर, यहाँ पे आपको अपने रोजगार पंजीयन Registration नंबर फिल कर सकते हैं, अन्यथा आप जरूरी नहीं है, यहाँ पे स्टार नहीं लगा है तो आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको जो है लेफ्ट थंब इंप्रेशन, उसके बाद आप 200 केबी का होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में, 10वीं का सर्टिफिकेट 200 केबी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। आईटीआई मार्कशीट आपको 200 केबी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। उसके बाद आईटीआई सर्टिफिकेट जो एनटीसी होता है, नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, उससे आपको यहाँ पे 200 केबी में जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। पैन कार्ड या कोई भी अदर आईडी कार्ड जो भी है आपको यहाँ पे 200 केबी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। Ex army service discharge certificate यदि है आपके पास तो आपको यहाँ पे फिल करना है 200 केबी जेपीजी फॉर्मेट में। यहाँ पे स्टार लगा है तो यह अनिवार्य है। उसके बाद आपको जो है अदर इन्फॉर्मेशन के अंतर्गत यदि आप आते हैं तो आप यहाँ पे फिल करें, अन्यथा इनमें से कोई नहीं ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो ऑप्शन है एक्स आर्मी डिस्चार्ज सर्टिफिकेट वह जो है डिसेबल हो चुका है, यहाँ पे अपलोड नहीं करना पड़ेगा। तो इसका यहाँ पे से जो भी आप चयन करेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ सकता है डॉक्यूमेंट्स। सारी डिटेल्स को एक बार चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद आपको जो है नीचे डिक्लेरेशन वाले चेक बॉक्स को एक्टिव करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। इस प्रकार डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद पेमेंट नॉट डन यहाँ पे आपको एक मैसेज दिखाई दे रहा है, साथ ही यहाँ पे भुगतान नहीं किया गया है। तो आप जब इसे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको जो यहाँ पे पेमेंट ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आपके सामने पेमेंट गेटवे यहाँ पे दिखाई देगा, जिसमें आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कियोस्क और सिटीजन। तो आपको जो है यहाँ पे सिटीजन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे मल्टी मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। आप debit card, credit card, net banking, UPI wallet के माध्यम से भी यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे डेबिट क्रेडिट कार्ड का यदि आप चयन करते हैं तो आपको जो है यहाँ पे किससे करना है वह आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का पेज दिखाई देगा। यहाँ पे आपको अपने कार्ड डिटेल का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है, card number, expiry, month, year, उसका सीवीवी, नेम, आपका कार्ड होल्डर नेम, उसके बाद पे नाउ पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपका जो है पेमेंट हो जाएगा। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आप अपने एप्लीकेशन को प्रिंट आउट करके अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। उसके बाद जब आप पुनः लॉगिन करके होम पेज पे यहाँ पे आएंगे तो आपको जो है यहाँ पे माई फिलेड एप्लीकेशन रिसिप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे दिखाई देगा माई फिलेड एप्लीकेशन के अंतर्गत डिपार्टमेंट, यहाँ पे आपको डिपार्टमेंट रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद एग्जाम नेम में आपने किसके लिए फॉर्म अप्लाई किया है, जैसे एप्लीकेशन फॉर्म झांसी के लिए अप्लाई किया है तो उसे आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। आपका जब ट्रांजेक्शन डिटेल्स की जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी, जो आपने ट्रांजेक्शन किए हैं, तो यहाँ अभी मैंने कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया है, तो इस प्रकार देखिए यहाँ पे पेड स्टेटस में अनपेड दिखा रहा है। आप जब ट्रांजैक्शन कर देंगे तो आपको जो है यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर और साथ ही यहाँ पे पेड स्टेटस में पेड दिखाई देगा और साथ ही यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी और किस डेट को आपने किया है वह भी आपको देखने को मिलेगा। जब तक आप पेमेंट नहीं करेंगे आप, आपका एप्लीकेशन पूर्ण रूप से भरा हुआ नहीं माना जाएगा।
इस तरह मैंने आपको Registration से प्रिंट तक अप्लाई कैसे करना है सारी जानकारी बताने का कोशिश किया हूं। उम्मीद है आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें एवं दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करना न भूलें। Thanks for watching.